Hello दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका चैनल INVESTMENT ka bazar और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ट्राइडेंट शेयर के ऊपर। दोस्तों ट्राइडेंट शेयर में लगातार अपर सर्किट का दौर चालू हो गया है। दोस्तों आज ट्राइडेंट का शेयर ने फिर अपर सर्किट लगाया है और शेयर अपने ऑल टाइम हाइस पर आ गया है। अब ट्राइडेंट का शेयर साठ रुपए की तरफ भागने के लिए रेडी हो गया है। ट्राइडेंट ग्रुप ये एक कंपनी है दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों अपन ट्राइडेंट शेयर के न्यूज़ सेक्शन में आ गए हैं और आप देख सकते हैं इकोनॉमिक टाइम्स ने सत्रह घंटे पहले ही एक आर्टिकल डाला था जो कि, अ, एक और इस पे ट्राइडेंट पर था कि ट्राइडेंट पर कुछ बारह ऐसी चीज़ें हैं जो कि इसको, इसके प्राइस को अफेक्ट कर सकती है। दोस्तों ये है ट्राइडेंट शेयर का एक न्यूज़ जो कि निकल के आया था। अब दोस्तों ट्राइडेंट शेयर के चार्ट्स पर चलते हैं। आप ये देख सकते हैं share market update most active stock on Dalal Street in terms of volume Trident था। अब ट्राइडेंट शेयर के चार्ट्स पर चलते हैं दोस्तों। ट्राइडेंट शेयर पैंतालीस रुपये बीस पैसे पर आज बंद हुआ। आज पूरे दिन भर शेयर डगमगाता रहा। करीबन शुरुआत में तो गैप अप में ही था, लेकिन मार्केट के साथ शेयर ने एक गिरावट दिखाई और वो गिरावट दिखाता गया कर लगभग दो पैंतालीस तक और फिर एक अप ट्रेंड आया और उसको अपर सर्किट में बंद कर गया। पूरे दिन भर आप देख सकते हैं शेयर ने कंसोलिडेशन की और वो कंसोलिडेशन का ब्रेकआउट अपर सर्किट की तरफ आया। सब लोगों को पता था क्योंकि आप देख सकते हैं कि अपने हाइस पर खुल रहा था आज शेयर। आज आपको ओपन दिखाता हूँ तो ऑल टाइम हाइस पे खुल रहा था चौवालीस रुपये साठ पैसे, तैंतालीस रुपये पाँच पैसे का फिफ्टी टू वीक हाई था दोस्तों, या फिर कह सकते हैं ऑल टाइम हाई था दोस्तों। और आज ही आज ये शेयर पैंतालीस रुपये बीस पैसे का हाई लगाकर अपर सर्किट पर फ्रीज हो गया है। अब क्या करना चाहिए दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि ट्राइडेंट पे अब अक्यूमुलेशन का टाइम आ गया है, क्योंकि पहले जब ट्राइडेंट फोर्टी थ्री रुपीज़ आया था तब इसमें एक करेक्शन आया था जो कि इसको थर्टी एट रुपीज़ तक लेके गया था दोस्तों, और फिर थर्टी एट रुपीज़ के आसपास ही thirty eight forty, thirty eight forty की लाइन में कंसोलिडेट करता रहा। और आज दो दिन में ट्राइडेंट फिर से अपने नए शिखर पर आ गया है पैंतालीस रुपये। दो दिन में लगा, दो दिन में इसने पूरा सिनेरियो बदल दिया है दोस्तों। दो दिन में करीबन पंद्रह परसेंट दौड़ गया है शेयर, आप देख सकते हैं पंद्रह परसेंट पिछले पाँच दिन में पंद्रह परसेंट दोस्तों। पंद्रह परसेंट किसको कहते हैं अपन, जिसने भी बाइंग किया होगा इस स्टॉक में उसको छप्पन पार रिटर्न मिल सकते मिले हैं आज। और आप देख लीजिए दोस्तों आज निफ्टी करीबन 150 पॉइंट्स कट में बंद हुआ, लेकिन फिर भी ट्राइडेंट में आज अपर सर्किट लगा। इसका मतलब इन्वेस्टर्स का इसमें विश्वास है कि मार्केट गिरे चाहे बढ़े, हमको स्टॉक्स खरीदने हैं, खरीदने हैं और खरीदेंगे हम। हर लोअर लेवल्स पे इन्वेस्टर्स ने इसमें पैसा डाला है और आप देख सकते हैं इसका रिजल्ट्स शेयर अपर सर्किट पे आज बंद हुआ है। पाँच दिन में पंद्रह परसेंट की तेज़ी दिखा दी, लेकिन अभी भी लोग इसमें रुक नहीं रहे हैं, अभी भी बाइंग पे बाइंग कर रहे हैं दोस्तों। अब ये ट्राइडेंट का शेयर में अब अगला हर्डल साठ रुपये आएगा दोस्तों।
साठ रुपये का लेवल बहुत जल्द ट्राइडेंट छूने वाला है। वो एक महीना भी हो सकता है, दो महीना भी हो सकता है और तीन महीना भी हो सकता है। तीन महीने के अंदर अंदर ट्राइडेंट साठ रुपये का लेवल छू रहा है दोस्तों। क्योंकि आप देख सकते हैं जब मार्केट इतना ज़्यादा छः सौ, सात सौ पॉइंट का करेक्शन दिखा चुका है इसके ऑल टाइम हाई से, फिर भी ये ऑल टाइम हाई पे जब मार्केट में रैली स्टार्ट होगी तो तो ये साठ सत्तर रुपये तो यूँ ही पहुँच जाएगा दोस्तों। यूँ ही साठ सत्तर रुपये पहुँच जाएगा। आज मार्केट नीचे था, लेकिन फिर भी स्टॉक प्राइस ऊपर था। बिल्कुल कॉन्ट्रा चल रहा है दोस्तों इसमें, कॉन्ट्रा ट्रेड हो रहा है ट्राइडेंट में। हर तरफ लोग सेलिंग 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 बोल रहे हैं, लेकिन ट्राइडेंट में बाइंग एक्शन जो बन रहा है, तीन दिन में पंद्रह परसेंट मैं आपको बता चुका हूँ चार्ट्स पर। अब क्या करना हो चाहिएगा दोस्तों, अगर मान लीजिए आपने फोर्टी थ्री रुपीज़ के लेवल्स पर बाइंग करी है, आपको एक अपर सर्किट का बेनिफिट मिला है, तो I think so कल ये फोर्टी सेवन रुपीज़ के आसपास आएगा। और अगर आप में रिस्क कैपेसिटी नहीं है तो अपना क्या माल पचास परसेंट आधा कर दीजिए दोस्तों, क्योंकि थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुकिंग हायर लेवल्स पे ज़रूरी है। बट अगर आप इन्वेस्टर हैं लॉन्ग टर्म के तो आराम से आप एक साल दो साल तक इसको होल्ड करें, आराम से सिक्सटी सेवेंटी रुपीज़ तो ये आ रहा है, बहुत जल्द आ रहा है दोस्तों। आप देख सकते हैं ट्राइडेंट जो कंपनी है, इसके फाइनेंशियल्स मैं आपको दिखाता हूँ। फाइनेंशियल से बता सकती है दोस्तों कि कंपनी कितनी अच्छी है। ये फाइनेंशियल्स है दोस्तों ट्राइडेंट के, चौवालीस परसेंट रेवेन्यू बढ़ा है, एक सौ इक्कीस परसेंट का नेट इनकम है, diluted E P S one twenty three percent, net profit margin बढ़ी है, ऑपरेटिंग इनकम बढ़ा है। और जिस स्टॉक में इतने ज़्यादा पोटेंशियल हो तो वो स्टॉक का प्राइस ऊपर जाएगा ही जाएगा दोस्तों। बहुत अच्छी तेज़ी दिखा रहा है ट्राइडेंट और बहुत अच्छे रिटर्न दे रहा है अपने शेयर होल्डर्स को ट्राइडेंट। आप देख सकते हैं मैक्स चार्ट ट्राइडेंट का नाइन थाउजेंड परसेंट रिटर्न दोस्तों। इसलिए आप ट्राइडेंट में हमेशा इन्वेस्टेड रहें, अपना माल पूरा कभी ना बेचे ट्राइडेंट में। आप देख सकते हैं कि ये रैली करीबन पिछले छः साल में ही चालू हुई है। आप कह सकते हैं दो, दो सौ, दो हज़ार पाँच में शेयर की लिस्टिंग हुई थी और दो हज़ार ग्यारह तक शेयर इतना कुछ कामकाज नहीं कर रहा था, लेकिन अब शेयर एक बड़ी तेज़ी दिखा रहा है और ये तेज़ी इस शेयर को करीबन साठ सत्तर रुपये के लेवल्स तक लेके जाएगी। और ट्राइडेंट में अपर सर्किट का दौर लगना चालू हो गया है और करीबन मैं तो फर्स्ट टारगेट तो दोस्तों फिफ्टी रुपीज़ देना चाहूँगा ट्राइडेंट के। विद इन अ वीक ये वन फिफ्टी रुपीज़ आराम से टच कर रहा है, फिफ्टी रुपीज़ आराम से ट्राइडेंट टच कर सकता है दोस्तों। लोअर लेवल्स में आप बाइंग कर सकते हैं ट्राइडेंट पे। अगर आपको टू हंड्रेड शेयर्स खरीदने हैं ट्राइडेंट के तो पहले सेवेंटी शेयर, फिर सेवेंटी और फिर बाद में बाकी के सिक्सटी शेयर्स, ऐसा करके आप ट्राइडेंट में शेयर खरीद सकते हैं, क्योंकि ट्राइडेंट में बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएशंस आते हैं। जैसे कि आपको दिन का चार्ट दिखाऊं तो मान लीजिए किसी ने फोर्टी फाइव रुपीज़ के लेवल्स पर फोर्टी फाइव रुपीज़ के लेवल्स पर बाइंग करा, फिर एकदम से डिप आ गया, इसलिए आपको इसमें इस, इस समय अपना फिफ्टी परसेंट ही क्वान्टिटी खरीदना होगा और फिर यहाँ पे आप थर्टी परसेंट खरीद दीजिए लोअर लेवल्स पे, फिर थोड़ा सा अपवर्ड आएगा तो ट्वेंटी परसेंट खरीद दीजिए। ऐसे अपने आपको वेल्थ को इस शेयर में डिस्ट्रीब्यूट करना होगा।
अच्छा शेयर है दोस्तों, मेरी सलाह बाइंग की होगी for a target of fifty rupees in one week और two week. That's it for video दोस्तों। अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना दोस्तों।